तो यारो किसान अच्छी नसल की गाई, भैस एवं बक्रियों को पालना पसंद करते हैं, ताकि कम लागत में अधिक मातरा में दूद का उत्पाधन कर सकें, इन समस्याव से निपटने के लिए थारपारकर नसल की गाईों को सक्षम माना जाता है, थारपारकर उत्तम दुधा दूद करी दी जाएगी, थारपारकर गाईों की पहचान, थारपारकर गाई देखने में सफेद रंग की बहुती सुन्दर और गोल मटोल आखो वाली होती है, देसी गाई जाद तर सुन्दर ही होते हैं, किल्तु ये गाई अपनी एक अलग पहचान रखती है, सफेद पहसम में काले रंग के बाल निकलाते हैं, इसका सर चोड़े माथे वाला, मध्यमाकार का और उबरा हुआ रहता है, इस गाई की कतकाठी, राठी और साही वाल नसल की गाईों से थोड़ा जादा होता है, थारपारकर गाई 24 घंटे में 9 लीटर दूद का उत्पादन दे सक रखती है, थारपरकर नसल की गाई डेरी वेवसाई के लिए, किशी विज्ञान केंदर के विशेशक डॉक्टर सुभास कोशुवाह के अनुसार, डेरी के वेवसाई में थारपरकर गाई अपनी विशेश गुणों की वज़े से काफी उप्योगी है, इस नसल की गाई कम दूद का उत्पादन दे पाती है, थारपरकर नसल की गाई प्रतिकूल परिस्तितियों में भी अधिक दूद देने की शमता रखती है, तथा अन्य नसलों के मुकाबले इसका प्रोडक्शन काफी बहता रहता है, ये गाई अपने जीवन काल में 15 बार तक बच्चे दे स जाती है, ये प्रदेश के जोदपूर, बाड मेर, जैसल मेर, सिरोही, जालोन जैसी शेतरों में पाए जाती है, राजस्तान एक मरुस्तल ये छेतर है, इसे थार मरुस्तल भी कहते हैं, और यही वज़ा है कि यहां की गाईों को थार परकर गाई के नाम से बुलाया जाता ह राजस्तान एक विशाल छेतर है, जिसके थार इलाके में मिलने वाली गाई को थार परकर गाई कहलाते हैं, राजस्तान में रहने वाले लोग इसे मालानी नाम से भी पुकारते हैं, गाई की ये नसल राजस्तान के अलावा, अब देश के बीविन हिस्सों में भी पाली जा जिसमें से कुछ गाई एक समय में 16 से लेकर 18 लिटर दूद देने की शमता रखती है थारपारकर गाई की कीमत थारपारकर गाई का दूद अधिक स्वादिस और पोश्टिक गुनों से भरपूर होता है इसके दूद में प्रोबायोटिक्स गुन होता है जो शरील की रोग प् पैटी एसीड और कैल्शियम की उची मात्रा पाई जाती है जिस वज़े से ये मेंटल डिसॉडर और हड्यों को मजबूती प्रदान करता है मानिक सर में पश्यों की बिगरे के लिए बोली लगाई जाती है इसमें थार परकर नसल की एक गाई की कीमत 40,000 रुपे से स्क्राइब कर लिजिए वीडियो को लाइक कर दीजिए और इस वीडियो को शेर करना मत भूलिएगा